So hello and welcome everyone, my name is Anil Yadav and you are watching Trigo Academy. बच्चों आज के इस सेशन में, इस छोटे से लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं small g and capital G में रिलेशन क्या होता है, relation between small g and capital G. Capital G क्या होता है? Universal gravitational constant. Small g क्या होता है? Acceleration due to gravity. So आपको यहाँ पर एक अर्थ दिख रही होगी, है ना, ये अर्थ है, इसका रेडियस मानते हैं, radius of earth R E मान लेते हैं। एंड इस पर एक छोटा सा मास रखा गया है जो कि बहुत छोटा है, इसका मास क्या है? स्मॉल एम है। एंड अगर आप मेरे से बताओ स्मॉल एम क्या है, बहुत छोटा सा मास है, मतलब उसका रेडियस अर्थ के रेडियस के कंपैरिजन में बहुत छोटा होगा, तो हम दोनों के बीच के डिस्टेंस को आर ई ही मानने वाले हैं। तो इनके बीच में एक ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट करेगा। According to Newton's law of gravitation क्या हो जाएगा? Force is equal to capital G M E, mass of earth को एम ई से दिखा लेते हैं, स्मॉल एम डिवाइड बाई इनके बीच की डिस्टेंस क्या है, आर ई का स्क्वायर। मैंने आर ई क्यों लिया ये बता दिया है आपको, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट कह सकते हो, ठीक है। According to Newton's law of gravitation इतना फोर्स लगेगा अर्थ और इस छोटे से मास के बीच में। But according to cell theorem आपका ये छोटा सा जो मास है, आपका जो यहाँ पर दिख रहा है ये छोटा सा मास, इसका जो सारा का सारा मास होगा वो क्या होगा, उसके सेंटर पर लाई करेगा। और आप जानते हो अगर कोई ऑब्जेक्ट अर्थ के सरफेस पर रखा है तो उस पर एक फोर्स लगता है। According to Newton second law, according to Newton second law क्या कहता है न्यूटन सेकंड लॉ भैया? Force is equal to mass into acceleration. Mass तो m है, एक्सेलरेशन देखो नीचे की तरफ क्या जाएगा, g है ना, towards the centre of the earth g लगता है, तो फोर्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, mg। ये हो जाएगा सेकंड इक्वेशन। अगर इन दोनों इक्वेशन से हम फोर्सेस को बराबर करा दें तो क्या हो जाएगा, from equation first and equation number second, दोनों इक्वेशन से क्या हो जाएगा बच्चा, mg is equal to capital G mass of earth me small m upon re का स्क्वायर। यार दोनों side small m small m है तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो स्मॉल g का जो वैल्यू आया capital G M E upon आर ई का स्क्वायर। ये आपको जो मिला है किसका, स्मॉल जी का वैल्यू मिला है in the term of capital G. इसी को कहते हैं relation between small G and capital G. यार आपने मोशन अंडर gravity पढ़ा होगा और वहां पर वैल्यूज हम लोगों ने देखी हैं। स्मॉल जी की जो वैल्यू आती है, अगर आप यहाँ पर सारे वैल्यूज पुट करो, small G is equal to capital G का value six point six seven into ten power minus eleven and mass of earth जो होता है approximate six into ten to power twenty four K G होता है, divide by radius of earth क्या होता है sixty four hundred kilometre, then इसको six point four into ten to power six metre में कन्वर्ट कर सकते हो, इसका स्क्वायर कर सकते हो। जब आप सॉल्व करोगे तो approximate value nine point eight one metre per second square आती है। याद है कि नहीं याद है? याद होना चाहिए, ठीक है। तो आज की वीडियो में यहीं तक, फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में।